तो दोस्तों एक बार फिर से आपका एक नई वीडियो के अंदर स्वागत है। इस वीडियो में अपन बात करेंगे railway technician भर्ती 2024। रेलवे ने ऑफिशियली सारे डाउट्स को क्लियर कर दिया गया है। इसके बाद technician भर्ती से रिलेटेड आपके दिमाग में कोई डाउट नहीं रहेगा। जैसा कि काफी स्टूडेंट सोच रहे थे कि जिन स्टूडेंट ने इलेक्ट्रिकल, सिविल और मैकेनिकल में डिप्लोमा और डिग्री किया है, क्या वो ग्रेड फर्स्ट के लिए एलिजिबल है? तो इस तो इस बारे में रेलवे ने जो जवाब दिया है वो आगे वीडियो में देखेंगे और साथ साथ ही ये जानेंगे कि पीसीएम वाले स्टूडेंट्स क्या ग्रेड फर्स्ट के लिए एलिजिबल है और साथ ही कैसे आप अपने फॉर्म का स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट। सारे पॉइंट्स के बारे में बारी बारी से देखते हैं और जानते हैं कि रेलवे ने ऑफिशियली इसके बारे में क्या जानकारी दी है। वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए, ये वीडियो आपके लिए काफी इंफॉर्मेटिव रहने वाला है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो कल को कल शाम को 27 मार्च 2024 को आरआरबी गुवाहाटी की साइट्स पर एक नोटिस अपलोड किया गया और जिस नोटिस के अंदर रेलवे स्टूडेंट्स के दिमाग के अंदर जो भी डाउट बने रहे हैं उनके सारों के जवाब दिए गए हैं। तो बारी बारी से देखते हैं अपन। तो इसमें मैंने सारे डाउट्स क्लियर किए गए हैं। जैसे इस, इस स्लाइड की अगर मैं बात करूं, संभावित है 2024 के बाद संभावित है तो क्या मैं आवेदन कर सकता हूं, मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरा फॉर्म एक्सेप्ट हो गया है रिजेक्ट हो गया है, क्या आपको टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट या टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए अलग अलग फॉर्म अप्लाई करने होंगे या एक ही फॉर्म से आपका काम चल जाएगा। तो सारे डाउट को क्लियर करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि जैसा कि आप सबको पता है कि railway technician भर्ती 2024 के ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हुई थी 9/3/2024 और उनकी लास्ट डेट है 8/4/2024। अगर आपके फॉर्म के अंदर किसी भी प्रकार की मिस्टेक हो जाती है, सपोज करो आपने फोटो व्हाइट बैकग्राउंड के साथ अपलोड नहीं किया, सिग्नेचर रनिंग कंडीशन में अपलोड नहीं किए हैं, किसी भी प्रकार का कोई भी आपको करेक्शन करना है तो आपका फॉर्म का जो मॉडिफिकेशन है वो स्टार्ट होगा 9/4/2024 से लेके 9/4/2024 से लेके 18/4/2024 तक। काफी स्टूडेंट्स के मन में रहता है कि जो ITI कर, जो अभी रनिंग कंडीशन के अंदर ITI कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं, डिग्री कर रहे हैं, तो उनके दिमाग में एक डाउट रहता है कि मेरा परिणाम, अगर आपका रिजल्ट 8 अप्रैल 2024 के बाद संभावित है, मतलब अगर आपका रिजल्ट 8 अप्रैल 2024 के बाद संभावित है तो क्या आप आवेदन कर सकते हैं। तो रेलवे ने इसका जवाब दिया है कि ऐसे उम्मीदवार जिनका निर्धारित शैक्षिक तकनीकी योग्यता का अंतिम परिणाम प्रतीक्षारत है, प्रतीक्षारत है मतलब वेटिंग में है, वे आवेदन करने के पात्र नहीं है। तो सिंपल सी बात यह है कि अगर आपका रिजल्ट 8 अप्रैल 2024 के बाद आता है या वेटिंग में है तो आप technician के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। सिंपल सा रेलवे का ये कहना है। अगला क्वेश्चन है कि कैसे आपको पता चलेगा कि आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। जैसे ही आप फीस सबमिट कर देते हैं, जैसे ही आप आरआरबी एप्लीकेशन के लिए ऑनलाइन पेमेंट कर देते हैं, पेमेंट करने के तुरंत बाद आपको ईमेल और एसएमएस के द्वारा सक्सेसफुली पेमेंट का मैसेज आएगा, जिसके द्वारा आपको ये पता लगेगा कि आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अगला क्वेश्चन है, मेरे आवेदन की अस्वीकृति के मामले में क्या मेरे द्वारा भुगतान किया गया शुल्क वापस कर दिया जाएगा? सिंपल सी, अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है तो आपके द्वारा जो फीस पे की जाती है पाँच सौ रुपये, क्या वो आपको वापस मिल जाएगी? तो रेलवे ने इसका जवाब दिया कि आपको कंप्लीटली फीस वापस नहीं मिलेगी। अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है तो उस केस में आपको किसी भी प्रकार का रिफंड नहीं मिलेगा।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, हर क्या मैं तकनीशियन ग्रेड फर्स्ट सिग्नल और तकनीशियन ग्रेड थर्ड पदों के लिए एक ही आवेदन कर सकता हूं? तो इसमें सिंपल सा स्टूडेंट्स ने ये पूछा है कि क्या आपको टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट और टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए एक सिंगल आवेदन करना होगा? तो रेलवे ने जवाब दिया नहीं, टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट और टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए अलग अलग वेतन स्तरों से संबंधित है। प्रत्येक वेतन स्तर के लिए अलग अलग आवेदन प्रस्तुत किया जाना चाहिए। मतलब अलग अलग बेसिक पे हैं तो दोनों के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट आवेदन करना होगा। अगले पॉइंट की अगर मैं बात करूं, क्या मैं अलग अलग वेतन स्तरों के लिए अलग अलग आरआरबी में आवेदन कर सकता हूं? इसका मतलब यह है कि अगर आप टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट के लिए किसी आरआरबी को चुने और टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए किसी आरआरबी को चुने, तो इसमें रेलवे ने ऑफिशियली जवाब दिया है कि हाँ, उम्मीदवार स्तर पाँच पद के लिए अपनी पसंद के किसी आरआरबी में आवेदन प्रस्तुत कर सकता है यदि वे आवेदन करने के पात्र है। इसी प्रकार उम्मीदवार स्तर दो के पदों के लिए वे अपनी पसंद या उसी इसी अथवा अलग आरआरबी के लिए एक अलग आवेदन जमा कर सकते हैं यदि वे स्तर टू पदों के लिए आवेदन करने के पात्र हैं। मतलब सिंपल सा ये कहना है कि रेलवे का कि आप ग्रेड फर्स्ट और ग्रेड थर्ड के लिए अलग अलग आरआरबी से आवेदन कर सकते हैं, दोनों के लिए अलग अलग से फॉर्म भरने होंगे। क्या दोनों के लिए एक ही आवेदन शुल्क होगा? नहीं, अगर आप दोनों फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, ग्रेड फर्स्ट के लिए अलग से अप्लाई कर रहे हैं, ग्रेड थर्ड के लिए अलग से अप्लाई कर रहे हैं, तो दोनों के लिए आपको अलग अलग शुल्क पे करना होगा। अगला क्वेश्चन है, क्या मैं क्या मैं एक ही वेतन स्तर के लिए एक से अधिक आरआरबी में आवेदन प्रस्तुत प्रस्तुत कर सकता हूं? सिंपल सा मतलब है इनका ये कहना है कि आप जैसे आप टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए अप्लाई करने वाले हैं, तो आप टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए आपने बेंगलोर से भी अप्लाई कर दिया, बिलासपुर से अप्लाई कर दिया, अजमेर से भी अप्लाई कर दिया, तो ऐसा आप बिल्कुल नहीं कर सकते। आपको किसी एक आरआरबी को सिलेक्शन करना होगा, अन्यथा आपको आरआरबी और आरआरसी की सभी परीक्षाओं से डिबार कर दिया जाएगा, मतलब बाहर कर दिया जाएगा। अगला पॉइंट पे चलते हैं। मेरे पास भौतिकी और गणित के साथ टेन प्लस टू दोनों में योग्यता है, निर्धारित ट्रेड में आईटीआई है, क्या मैं तकनीशियन ग्रेड थर्ड पदों के लिए अलग अलग से दो आवेदन कर सकता हूं? सिंपल सा इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि अगर आपके पास पीसीएम भी है और आपने आईटीआई भी कर रखा है, तो आप ये जानना चाहते हैं कि आप अलग अलग पोस्ट के लिए क्या अप्लाई कर सकते हो? नहीं, आपका एक ही फॉर्म अप्लाई होगा, आप केवल क्या कर सकते हो, पोस्ट प्रेफरेंस भर सकते हो। वहीं अगर मैं बात करूं, मेरी लेजिक सर्जरी हुई है, क्या मैं आवेदन करने में पात्र हूं? तो लेजिक सर्जरी वाले उम्मीदवार चिकित्सा मानक ए थ्री की आवश्यकता वाले पदों के लिए पात्र नहीं है। पदों का मेडिकल स्टैंडर्ड ए थ्री है, उनके लिए लेजिक सर्जरी वाले उम्मीदवारों को एलिजिबल नहीं माना गया है। अगला क्वेश्चन है, मेरा इंजीनियरिंग में डिप्लोमा और डिग्री दोनों पूरी कर ली है, क्या मैं तकनीशियन ग्रेड फर्स्ट के पदों के लिए आवेदन में दोनों योग्यताएं शामिल कर सकता हूं? हाँ, यदि आपके पास टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट सिग्नल के पद के लिए इंजीनियरिंग में निर्दिष्ट डिप्लोमा या इंजीनियरिंग में डिग्री है तो आवेदन करते समय दोनों योग्यताएं शामिल कर सकते हैं। सिंपल सा बात यह है कि आप ग्रेड फर्स्ट के लिए तभी अप्लाई कर सकेंगे जब आपके पास नोटिफिकेशन के अंदर जो जो ब्रांच दी हुई है, अगर उनमें से आपने डिप्लोमा या इंजीनियरिंग में डिग्री कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने दो साल का डिप्लोमा पूरा कर लिया तो क्या आप आवेदन करने के लिए योग्य हैं?
नहीं, technician ग्रेड फर्स्ट सिग्नल पद के लिए इंजीनियरिंग में केवल तीन वर्षीय डिप्लोमा को ही स्वीकार किया जाएगा। तो ये कुछ आपके रेलवे के बेसिक से क्वेश्चन थे जिनको अपन ने इस वीडियो में कवर किया। लास्ट लास्ट में रेलवे ने बताया कि आपके पास अगर कोई भी किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप इन नंबरों पर कॉल करके आपका अपना डाउट क्लियर कर सकते हो technician एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग। तो वीडियो कैसा कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और technician भर्ती से रिलेटेड और भी कोई डाउट आपके माइंड के अंदर है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। और ऐसे ही और रेलवे रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।